नमस्ते दोस्तों संतुलन के खजाने में आप लोगों का स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं पादा भिंगे के बारे में पादा भिंगे ये दो शब्दों से बना हुआ है अभी देखें मसाज का तो महत्स सबको मालुम है पर पादा, भिंगे अलग क्यों है क्योंकि आएरवेट के हिसाब से जो भी व्यक्ति रोज पेरों को तेल या किसी भी प्रकार का स्नेहा लगाता है उसको दिरगाईू और आरुग्ये की प्राप्ती होती है अब पूरे शरीर को तेल लगाने की possibility हो नहीं लगा पाए तो कम से कम पैरों को सनेह लगाना ये बहुत ज़रूरी होता है इस पादा भिंगे कि क्या फायदे होते हैं दिखी तेल अगर पैरों को लगाएंगे या घी पैरों को लगाएंगे तो naturally वहां की dryness कम होगी वहां के जो cracks वगरे होंगे वो तो सब ठीक होगा ही पर हम cosmetic तोर पे इसका विचार नहीं कर रहे हैं क्या होता है जब हम स्नेह पैरों को लगाते हैं तो आयरवेद के हिसाब से शरीर में होने वाली कोई भी वातव्यादी है उसको हम कम करने में मदद कर सकते हैं वैसे ही शरीर में होने वाले सभी नसों का जो मूल है जो एंड है वह हमारे पेरो K Black में रहता है ऐसा आईरृफ के हिसाब से बताया तो इसलिए हम जब वहाँ पे तेल लगाते हैं तो सभी नसों को भी फायदा होता है में जो आईरवेद में बताया गया है कि ग्रद्रसी मतलब जिसे आज हम लोग साइटी का कहते हैं तो साइटी का को रोकने के लिए उसका प्रतिबंद करने के लिए भी पादा विंग का फा कि अगर पादा विंग किया जाता है तो लोगों को इस तनाव से शारीरिक श्रम से मुक्ति मिलती है ऐसे लोगों ने कई बार हमें अनुभव यहां बताय हुए है अभी यह पादा विंग करना कैसे है तो देखी यह तो एक्चुली प्रॉपर थेरेपी होती है जो अच्छी होती है और एसका यूज किसलिए करने वाले हैं क्योंकि हमारे शरीर में जो पित्त दोश है उसे संतुलित करने में मदद करती है उसी के साथ इसमें कपड़ा भी दिया गया है क्योंकि जब पैरों को कोई भी हम स्नेह लगाएंगे तो हमें इसको पोचना तो पड सेले अगर वो पॉसिबल ना हो तो आप दिन बर में कभी भी आपको समय हो तो आप यह कर सकते हैं इसके लिए हमें केवल आवशक्ता होती है 20 मिनिट देने के आप टीवी देख रहे हों किसी के साथ गप्पे मार रहे हो खुद का खुद भी आप पादा बिंग कर सकते हैं या किसी दूसरे के द्वारा भी आप घर के सदसे से पादा बिंग करवा सकते हैं दोनों पैरों पर ये पादा बिंग गुरुत लगा कर अच्छे से थोड़ी सी मसाज कीजिए और फिर कासे के कटोरी लेकर 10-10 मिनिट दोनों तलवों को इससे राउंड राउंड मसाज करन करेंगे या बहुत जादा काले भी हो सकते हैं इस्पेशली जो डाइबीटीज मतलब मदू में के पेशन्ट होते हैं जिन में पित्त का प्रकूब बहुत जादा हमें दिखता है डाइजेशन प्रॉपर नहीं होता है ऐसे लोग तो हमें कारला में स्पेशली बताते हैं कि उनके पैर एकदम कोईले की तरह काले हो जाते हैं तो इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है आपके शरीर का जो दोश है वो कम हो रहा है तो इस प्रकार से ये पूरे 20 मिनिट मतलब 10-10 मिनिट दोनों तलवों का मसाज करने के बाद आप पैर पोच के सो जाए और अगर आपको ल पैंटे ही नीन मिलने वाली है तो इतना याद रखिए कि अगर आपने उसमें से 20 मिनिट वो जो आपकी नीन के हैं वो अगर पादा बहुंग करने में दिये तो नीन कम होने की कारण जो पित्त की या ऐसी डिटी की या इंडियाजेशन की तकलिफ आपको होने वाली वो बि मुझंग करते हैं जो आपको होने अ.